वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
यहाँ मुझे राहत इंदौरी की दो लाइन याद आती है। यह हादसा तो किसी दिन गुजरने वाला था, मैं बच भी जाता तो एक दिन मरने वाला ही था। Madhavmoghe एक वह कलाकार जिसने केवल स्टेज पर लोगों का दिल नहीं जीता बल्कि उनका अपना एक अलग ही लगाव था। Madhavmoghe Mimicryartist नहीं बल्कि Paras के पत्थर थे, जिस जिसने छुआ वह सोना बन गया। उनके जाने का गम हम सभी को है। मुंबई में माम यानी mimicryartist association द्वारा स्वर्गीय Madhavmoghe को श्रद्धांजलि अर्पित की गई, जहां तमाम हास्य कलाकार Johnylever, Sudeshbhosle, Rajushrivastav, Sudeshlahri, Navinprabhakar, Tiku Talsania, VIP Vishwajitsoni, हास्य कलाकारों के साथ कलाकार SachinPilgaonkar ने भी नम्र आंखों से Madhavmoghe को श्रद्धांजलि अर्पित की। देखिए हमारी यह खबर। Madhavmoghe जी को हमारी ओर से भावपूर्ण श्रद्धांजलि।
Madhavmoghe एक बहुत ही बेहतरीन कलाकार तो थे ही थे, लेकिन साथ साथ एक बहुत अच्छे इंसान भी थे। उन्होंने बहुत सारे लोगों की हौसला अफजाई की और बहुत सारे लोगों को आगे बढ़ने में मदद की। स्टेज के तो वो बादशाह थे ही, लेकिन साथ साथ मैं ये कहूँगा कि अपने परिवार से बहुत ज़्यादा प्यार मोहब्बत रखते थे और बाकी कलाकारों को भी अपने परिवार से जुदा नहीं समझते थे। ऐसे लोगों का जाना जो है वो हम सब के लिए एक पर्सनल लॉस है। बहुत बड़ा इंसान था, बहुत अच्छा इंसान था। ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे और वो जहाँ कहीं भी हैं वहाँ पे उनको भी एंटरटेन करते रहे, भगवान को भी एंटरटेन करते रहे, क्योंकि वो उससे छोड़ेंगे नहीं किसी को, सिर्फ एंटरटेन करते रहेंगे।
माधव जी के साथ बहुत पहले, कई सालों पहले एक सीरियल किया था और बहुत ही उम्दा इंसान थे और कमाल कमाल उनका ये था कि संजीव कुमार साहब जैसे उनके अंदर बस चुके थे और बस यही यादें हैं जो जिनके सहारे अब हमें जीना पड़ेगा। और याद करते हैं तो थोड़ा सा ऐसे होता है कि एक अच्छा इंसान चला गया। खैर, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे और उनके परिवार को ताकत दे उनके लॉस को बेयर करने के लिए। Thank you.
Johnny sir, क्या कुछ कहना चाहेंगे सर आज?
हमारे Madhavmoghe साहब, उनको हम श्रद्धांजलि दे रहे हैं। और जो हम 11 तारीख को उनका निधन हुआ था। हमारे बहुत बड़े आर्टिस्ट थे, मिमिक्री करते थे, स्टैंड अप साउंड इफेक्ट्स करते थे, बहुत इन्होंने काम किया। उसके अलावा फिर फिल्मों में भी काम किया इन्होंने, राजकुमार संतोषी जी के साथ भी काम किया उन्होंने, और बहुत अच्छे एक्टर भी थे। लेकिन इत्तेफाक से उनको ज़्यादा फिल्मों में काम नहीं मिला और स्टेज की वजह से। मगर स्टेज की दुनिया में 40-45 साल काम किया उन्होंने, 45 इयर्स उन्होंने काम किए और बहुत ही लाजवाब आर्टिस्ट थे। माइक पे जब ये आवाज़ें निकालते थे, वॉर राइफल्स की आवाज़ें, प्लेन, हेलीकॉप्टर्स का जो बेहतरीन टैलेंट था इनके अंदर, तो उन्होंने बहुत बड़ा काम किया। मेरे सीनियर थे, जब वो करते थे हम उनका शो बैठ के, ज़मीन पे बैठ के उनके शो देखे हमने। ये हमारे
कोई याद है सर या कोई मेमोरी आपको हो साथ में?
बहुत सारी यादें हैं। साथ में हम लोग एसोसिएशन के सेक्रेटरी थे। हमारा जो ये एसोसिएशन है माम, Mimicryartist ऑफ मुंबई, तो इसके सेक्रेटरी थे वो और मैं प्रेसिडेंट हूँ। तो हम लोग हर बार मिलते हैं, घर आना जाना होता है। फिर मीटिंग के सिलसिले में संस्थे की कुछ बातें अक्सर करते थे। लेकिन अभी अचानक उनका जाना हमारे लिए बहुत दुख की बात है। आज उनकी शोक सभा है, सब आए हुए इकट्ठे, सब मोहब्बत करने वाले आ गए हैं।
मेरे गुरु, मेरे आदर्श, या जिनसे मैंने स्टेज पर एंकरिंग सीखी है, स्टेज पर कैसे प्रेजेंट करना चाहिए अपने आप को वो सीखा, श्री Madhavmoghe, उनकी ये श्रद्धांजलि सभा है। अचानक छोड़ के चले गए हमें माधव जी। और मैं आज जो भी हूँ, अगर स्टेज पे थोड़ा बहुत अच्छा करता हूँ एंकरिंग, तो वो मेरे माधव जी की वजह से। नहीं मालूम था कि इतनी जल्दी हमें छोड़कर चले जाएंगे वो, लेकिन आज हम सभी हास्य कलाकार जिन्होंने उनके साथ काम किया है, उनको एक श्रद्धांजलि के लिए यहाँ इकट्ठा हुए हैं। उनके घर से उनकी बेटी भी आई है, तो बस उनकी यादों को हम ताज़ा करेंगे। और क्योंकि वो एक हास्य कलाकार थे, तो हम यहाँ किसी को रोना अलाउड नहीं आज, उनको हंसते हुए याद करेंगे। Thank you.
कोई मेमोरी सर उनकी, कोई मेमोरी है आपको?
मेमोरी यही है कि हाँ, बस हर रोज़ उनका मुझे फ़ोन आता था या तो मुझे उनका फ़ोन आता था। और उनकी जब पत्नी गुजरी तो उस वक्त मेरी बात हुई थी कि हाँ बस अभी हुआ है, मैं फिर फ़ोन करता हूँ। और 10 दिनों में पता चला ये भी चले गए। मतलब इनको मौका ही नहीं दिया हमको ठीक से बात करने का। और साथ में कार्यक्रम किए थे बड़े बड़े सुपरस्टार्स के साथ, तो ट्रैवलिंग बहुत किया था, साथ में रहे।
और वो ज़माना याद दिलाते हैं Madhavmoghe को जब भी आता है 70s 80s का। तो ये पायनियर्स हैं स्टैंड अप कॉमेडी के। तो जहाँ भी हो माधव जी, आपकी आत्मा खुश रहे, शांत रहे।
माधव भाई यानी कि Madhavmoghe हमारे बीच अब नहीं है और ये हम सब के लिए बहुत शॉकिंग है, ख़ासतौर से सारे कॉमेडियंस के लिए, और हम उन्हें बहुत मिस करेंगे। और माम हमारी एक संस्था है, MAAM माम, इसमें सारे mimicryartist की एसोसिएशन है। और Madhavmoghe वो पर्सनालिटी थे जिन्होंने माम की आधारशिला रखी और स्टैंड अप और मिमिक्री की जो दुनिया है उसको जिन लोगों ने स्टार्ट किया, उसकी शुरुआत करने वालों में से Madhavmoghe जी थे। आज तो स्टैंड अप में बड़े बड़े नाम हो गए हैं और बहुत लोग अच्छा काम कर रहे हैं और पूरे देश में पॉपुलर है, लेकिन स्टैंड अप को यानी मिमिक्री को अपने भारत में जहाँ से शुरुआत हुई उसमें से अगर हम 2-3 लोगों का नाम लेंगे तो उसमें से एक Madhavmoghe थे। और हम लोग, मैं तो बहुत ही छोटा था, कानपुर से आया था मुंबई, तो Madhavmoghe के शो देखने जाया करता था शनमुखानंद हॉल में, और वो अपने समय से आगे के स्टैंड अप कॉमेडियन थे और बहुत ज़बरदस्त पर्सनालिटी और उनका ड्रेस सेंस और ये सब बहुत ज़बरदस्त था। उनसे हम लोगों ने बहुत कुछ सीखा है, मिमिक्री की टाइमिंग और कैसे स्टेज पे पेश करना है और कैसे टू the point बात करनी है। तो Madhavmoghe जी हमें बहुत कुछ दे के गए हैं, हम लोग हमेशा याद रखेंगे। माधव भाई, मैं श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ, ईश्वर आपको अपने चरणों में रखे।
Madhavmoghe जी के लिए सिर्फ यादें नहीं है, ये 35 साल पहले मैं जब बच्चा था तो गणेशोत्सव में परफॉर्म करते करते मैंने इनको देखा था। तो आज से 35 साल पहले Madhavmoghe जी परफॉर्म करते हुए मैंने उस वक्त कसम खाई थी कि मैं ज़िंदगी में अगर कुछ प्रोफेशनल बना तो ये बनूंगा, और ये मेरे वो इंस्पिरेशन है। तो ये मेरे लिए भगवान से कम नहीं थे। और आगे चल के उनके साथ में शोज़ किए, कई सारे इवेंट्स में जज बना, टेलीविज़न में, बल्कि मुझे लाफ्टर चैलेंज में सजेस्ट करने वाले भी Madhavmoghe जी थे। तो ये मेरे लिए पिता समान है। और इनको लेकर फिर मैंने न्यूजीलैंड, दुबई, बहरीन, इनके साथ इतने सारे इवेंट्स किए। तो हम लोगों के लिए तो वो पिता पुत्र वाला भी वो रिश्ता था, ऐसे मैं कहूँगा तो कोई कम नहीं है।
श्रद्धांजलि अर्पित करनी आपके अंदाज में करना, किस तरह से करेंगे आप Navinprabhakar के अंदाज में?
माधव भाई, हम सब आपको मिस करते हैं। We love you ना।
माधव भाई is great great great. अभी क्या बताएं, हमारे सीनियर थे, मैंने उनके साथ में बहुत काम किया। मैं जब इसमें मैंने एंट्री की थी मिमिक्री लाइन में या एक्टिंग लाइन में, तब मुझसे बहुत ही सीनियर थे और माधव भाई से बहुत कुछ सीखने मिला है हम लोगों को, स्टेज पे कैसे परफॉर्म किया जाए। एक्टर और Mimicryartist तो कमाल थे, लेकिन बहुत ही महान, बहुत ही ग्रेट इंसान थे। आज ऐसा नहीं लगता है हम लोगों को, मतलब ऐसे लग रहा है कि हमारे बीच में ही है, अभी भी विश्वास नहीं हो रहा है हम लोगों को। बहुत मज़ा आया उनके साथ में। मैंने लास्ट काम किया था 2 साल पहले दूरदर्शन पे, उनके साथ में एक स्किट की थी, जब इतना मज़ा आया था उनके साथ, मतलब हमने स्किट में बहुत कुछ इम्प्रोवाइजेशन किया मैंने, माधव भाई ने। बहुत मिस कर रहे हैं भाई को, और बस।
माधव जी के बारे में मतलब जितना हम इतना बोल नहीं सकते जितना बोलना चाहिए, शब्द नहीं है हमारे पास। इतने अच्छे एक्टर, इतने अच्छे इंसान, मैं उनको जितनी बार भी मिला हूँ तो वो बड़े सिंपल इंसान थे। मतलब इतने बड़े एक्टर, उनकी फिल्में हमने इतनी देखी हैं, उनको स्टेज पे इतना देखा है, और यहाँ पर जितने भी ये कलाकार हैं या जो कॉमेडियन हैं या एक्टर हैं, ये सब उनके बारे में ही ये बातें चल रही हैं कि उनके जैसा कोई इंसान नहीं, उनके जैसा कोई एक्टर नहीं। और इतने पुराने, और वो ऑर्केस्ट्रा में जैसे उन्होंने शुरुआत की कि कितने ऑर्केस्ट्रे वाले हमारे जैसे जो हैं उनको देख देख कर कितने कलाकार हैं उनकी नकल करके, और मतलब बहुत बड़ा दुख है आज उनके बारे में जब पता चला, क्योंकि एक तकलीफ़ से एक, और सबसे ज़्यादा तकलीफ़ होती है परिवार को। उनकी बेटी को आज ही मैं मिला हूँ तो हमारी भी बेटियाँ हैं, हमें पता है कि माहौल क्या होता है, तो बहुत ही दुख है, ये कमी हम पूरी नहीं कर सकते, लेकिन दुआ करते हैं कि ईश्वर उनको अपने चरणों में रखे, उनके परिवार को शांति दे, और बस यही है दुआ।
सर जब तो हम एमपी में थे ना, अपने गृह नगर में, तो तब हमने एक कॉमेडियन देखे थे जो संजीव कुमार साहब की कॉपी किया करते थे, दिलीप कुमार साहब की कॉपी किया करते थे, वो थे Madhavmoghe जी। और जैसे ही मेरा लाफ्टर शो आया तो मैंने एक इंटरनेशनल शो इनके साथ 5 दिन की यात्रा साथ में की, Navinprabhakar ये और मैं ऑकलैंड गए थे हम लोग। और इस देश में भी गोवा के पास एक शो हुआ था, तो हमारे जो Sudeshbhosle जी इनके साथ बहुत अच्छी बातें करते, नसीहत वाली बातें करते, बच्चा समझते थे और वो बताते थे कि यहाँ टिके रहने के लिए क्या करना है। किसी को बढ़ता हुआ देख के उनके अंदर जलन नहीं थी। सबसे अच्छी बात तो वो ये कहा करते थे, जो मालिक दे रहे हैं नसीब से उसको स्वीकार करो और अपने काम में लगे रहो। तो ये स्पीड इन्हों से सीखा मैंने। माधव जी को मैं प्रणाम करता हूँ और 4 लाइन के साथ उनको श्रद्धांजलि देता हूँ। तिजारत में पाया बड़ी चीज़ है, तिजारत में पाया बड़ी चीज, इमारत में पाया बड़ी चीज़ है, तिजारत में माया बड़ी चीज़ है। और सच ही कहा है दोस्तों किसी ने, घर में बुज़ुर्गों का साया बड़ी चीज़ है। माम के मेंबर थे, हमारे बुज़ुर्ग थे। आज पूरा माम अपने आप को अनाथ महसूस कर रहा क्योंकि हमारे बीच से एक बुज़ुर्ग चले गए। लेकिन जहाँ रहें ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे। मैं उनके पूरे परिवार के लिए अपनी श्रद्धांजलि पेश करता हूँ। और देखो पत्नी का दुख, एक महीने पहले ही वो हादसा हुआ कि पत्नी साथ छोड़ी, ऐसा दुख लिए कि महीना नहीं हुआ, आप भी सिधार गए इस दुनिया से। ये होता है सच्चा प्यार। माधव जी जहाँ रहें हैप्पी रहें, ईश्वर आपको अपने सानिध्य में रखे। प्रणाम।
बिल्कुल, माधव जी के बारे में क्या कहे, उनको देख देख के सीखे हैं। और जब हम चड्डी पहनते थे, स्टेज के नीचे बैठते थे, उनको परफॉर्म करते हुए देखते थे, कई चीज़ें हमने उनसे भी उठाई है स्टेज पे करने के लिए। जैसे कि इनका एक वॉर इफेक्ट करते थे वो, तो उनको देखकर सोचते कैसे बंदूक गोलियों की आवाज़ निकालते हैं। हमारे सीनियर हैं और हम तो उनके सामने कुछ भी नहीं है। और आज मिस कर रहे हैं कि एक ऐसा कलाकार हम आज हमारे बीच नहीं रहा जो हमेशा गाइड करते थे। हमारे माम के तो थे हमको गाइड करने के लिए, बट आज वो नहीं है, ऐसा लगता है कि सूनापन है। बट उनकी यादें हमारे साथ है। जब भी हम कहीं जाते हैं, इनकी जिक्र करते हैं, हम इन पे बहुत सारी टॉपिक है, हम लोग मस्ती भी करते हैं इनको ना। आज भी भले आज वो चले गए, लेकिन आज उनको लेकर हम उनकी यादें लेकर अगर हम मस्ती करते हैं कि माधव जी ने वो बोला था, उसको लेकर हम एंजॉय करते हैं। और माधव जी के साथ एक किस्सा ये हुआ था, माधव जी के साथ ये किस्सा हुआ था, वो चाय वाला किस्सा हो, कोई भी किस्सा हो, हर किस्से पे हम उनको याद करते हैं। और माधव जी जहाँ भी है वो जानते हैं कि हम सब पूरी माम उनको बहुत प्यार करते हैं और हमेशा आशीर्वाद बने रखिए आप हमारा हम लोगों पर।
कोई मतलब आर्टिस्ट के बारे में कुछ कहना हो, कुछ कहना हो तो संजीव कुमार जी खास उनके थे।
हाँ बिल्कुल, देखिए, हाँ बिल्कुल, संजीव कुमार उनसे बेटर कोई करता नहीं था और ना ही करेगा। तो संजीव कुमार के अंदाज में, माधव भाई आज आप जहाँ पर भी हो, यही कहूँगा आप स्वर्ग में हो। और आप यही कहूँगा कि आपने जो काम किया हम सब लोगों के लिए, कभी भूलेंगे नहीं हम। आपका प्यार, आपका आशीर्वाद ऐसे बनाए रखना। Thank you so much.
Madhav ji के बारे में इतना कहूँगा कि माधव जी हमारे सीनियर, माधव जी सीनियर कलाकार थे, इनको ही देख के हमें भी प्रेरणा मिली, हमने सीखा। और सबसे पहले मेरी उनसे मुलाकात हुई थी आज से 25-26 साल पहले। एक प्रोग्राम आता था जी सिनेमा का, न्यू प्रोग्राम था सीन एंड सीन, उसमें वो संजीव कुमार का रोल करते थे, संजीव कुमार जी का, और मैं प्रेम चोपड़ा जी का रोल करता था। बस माधव जी, आप जहाँ भी हो प्रेम से रहो, एक प्रेम, यही प्रेम से आपके लिए विनती करता है।